हरिओम श्री राम अम्बान्या। मैं Akansha Veera Rane, sea foods Upasana centre. आ, मैं ग्वालियर मध्य प्रदेश से थी और मेरी शादी मुंबई में हुई है। मेरे आ, मम्मी के यहाँ का अनुभव है कि ऑन बिहाफ ऑफ मैं ये अनुभव आपके सामने बोलना चाहती हूँ। तो इस तरह से ये मेरी छोटी बहन की शादी से रिलेटेड ये अनुभव है। तो आ, मेरे हस्बैंड नारकोटिक्स डिपार्टमेंट में कार्यरत थे। 2010 में हमारी पोस्टिंग कोटा में हुई थी। तब हम 2012 में मेरी छोटी बहन मुंबई में जॉब करती थी और हम उसके लिए लड़का देख रहे थे। तो वो अब हम कोटा में थे, मेरे मेरे मम्मी पापा ग्वालियर में थे और मेरी बहन बेंगलोर में थी और मेरी सासू माँ इधर मुंबई में थी। तो इस तरह से हम लोगों का जो उसके लिए लड़का देखने का जो प्र, जो प्रयास था वो कुछ सेट नहीं हो पा, कुछ प्लान नहीं हो पा रहा था। वो मतलब कहाँ पे कैसे क्या करें को समझ ही नहीं आ रहा था। और लेकिन एक बात ये थी कि ग्वालियर में आ, मेरे मायके में उपासना होती थी और मेरी छोटी बहन के लिए एक लड़का देखा गया, तो वो लड़का था मुंबई का। उस हम लोग कोटा में थे, मेरे हस्बैंड वहाँ से कोटा से आके मुंबई में उन्होंने लड़के के माता पिता से बात करी। वो लोग मुलुंड के रहने वाले थे, लड़का रहने वाला था सिएटल यूएस का। तो अभी आ, बात शुरू ही हुई थी, सारा सब कुछ आ, मैच हो गया था। मेरी बहन बेंगलोर में थी, तो अभी उनको लड़की देखनी थी, लेकिन लड़का एक साल के लिए आ नहीं सकता था। लेकिन जब उनका लड़के वालों का ये कहना था कि जब लड़का मुंबई में आएगा और उसी समय हम शादी भी करेंगे उसकी, तो लेकिन जब तक किसी को प्रत्यक्ष देखा नहीं हो और उसके लिए कैसे कोई भी हाँ कर दे, तो ये एक बड़ा मन में प्रश्न था। हम मैं कोटा में थी, मेरे मम्मी पापा ग्वालियर में थे और मेरे हस्बैंड कोटा से मुंबई में आए। सासू माँ का घर था नेरुल में, तो वहाँ पे मेरी बहन बेंगलोर से आई। तब वहाँ पे लड़की को देखने का प्रोग्राम रखा गया, तो उसके ससुराल वाले मुलुंड से नेरुल में मेरी बहन को देखने के लिए आए। तो हमारे घर में Bapu जी के फ़ोटो थे, Bapu दादा आई के। तो उस समय उन्होंने Bapu दादा आई की तरफ देखा और बोला कि Sadguru परिवार से वो लड़की तो हमें चाहिए। वो उस दिन लड़की उसको मेरी बहन को उन्होंने पसंद किया। फिर भी मेरी बहन के मन में ये वाली बात थी कि मुझे अभी लड़का मैंने सिर्फ फ़ोटो से पसंद किया है, मैंने उसे प्रत्यक्ष नहीं देखा है। तो आ, मन में ये सारी बात, सभी के मन में ये वाली बात थी कि अभी क्या करना है क्या करना है। तो फिर वही कि Bapu पे विश्वास, वही एक अनुभव था। तो एक विश्वास कहीं पे भी वो इन लोगों के मन में आया था। दोनों पक्षों में ये वाली सारी बात हुई कि हाँ कि लड़का भी पसंद है, लेकिन लड़का हमें फ़ोटो से पसंद है, लड़की को तो उन्होंने प्रत्यक्ष देखा है, वीडियो कॉलिंग हुई, सब हुआ। तब वो एक विश्वास था। तब जब जुलाई में वो लड़का फॉरेन से यहाँ पे आया, तब एक प्रत्यक्ष मीटिंग हुई, तब सबके मन में जो मन में जो हुड़हुड़ थी वो सब ख़त्म हुई। और ये और ये सिर्फ एक ही कारण से हुआ कि Bapu हमारे साथ है। ये एक सबसे बड़ा अनुभव है। और आज मेरी बहन सिएटल में वही वहीं पे है आज। वो 2013 की ये बात है, वो शादी हुई उनकी 2013 में और तभी से नेक्स्ट ईयर में ही वो वहाँ पे शिफ्ट हो गई। बीच में आई थी लेकिन अभी तो वहाँ पे ही वो हस्बैंड वाइफ दोनों हैं और आज वहाँ पे उनका अच्छा संसार है। तो Bapu की कृपा से ये सब सार्थक हुआ है। हरिओम श्री राम अम्बज्ञ।